हेलो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिन सभी लोगों ने डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम दिया है वो सभी लोग अपने अपना स्कोर comment में ज़रूर बताएं कि हम लोगों ने इतने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं और किस तरीके का पेपर था वो भी आप अगर बताएंगे तो अच्छा रहेगा, जिससे मैं आप लोगों के लिए एक डी ट्रिपल एस बी की कट ऑफ बना सकूं। तो आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए एक और प्रैक्टिस सेट। जो प्रैक्टिस सेट मेरे पास पड़े हैं उनमें से जो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं उन्हीं की मैं वीडियो बना रहा हूँ, बाकी की नहीं बना रहा हूँ। जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं की बना रहा हूँ। तो आप जितने भी वीडियो मैं अब इस टाइम पे बना रहा हूँ वो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं, तो उन वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। तो आज हम लेके आए हैं एक और प्रैक्टिस सेट। तो आपको पता ही है वीडियो शुरू करने से पहले क्या करना है, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और सब्सक्राइब भी करना है चैनल को। तो आज शुरू करते हैं आज का अपना प्रैक्टिस सेट। तो पहला क्वेश्चन है प्रैक्टिस सेट का, मनोविज्ञान अध्ययन है। तो मनोविज्ञान किसका अध्ययन है आपको पता ही है सभी को, किसका अध्ययन है? बी, मानव व्यवहार का अध्ययन करता है मनोविज्ञान, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका विश्राम संक्रमण काल का उद्देश्य होता है। तो आपका जो रिकवरी पीरियड होता है उसका टाइम पूछ, उसका उद्देश्य पूछा है, तो क्या होता है आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, रिकवरी प्राप्त करना। क्वेश्चन थर्ड, उत्प्रेरणा का पुनर्बल मत किसने दिया है, ठीक है। तो ये आपको साइकोलॉजी का क्वेश्चन पूछा है, आपको ये याद होनी चाहिए ये क्वेश्चन कि किसने कौन सा मत दिया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड, उत्प्रेरणा का पुनर्बल किसने का मत किसने दिया है, तो किसने दिया है? थर्ड का राइट ऑप्शन हो जाएगा डी, ठीक है, स्किनर ने दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर, यह ऊर्जा मापने की इकाई है। तो ऊर्जा को किस यूनिट में मापते हैं वो आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, कैलोरी में मापते हैं ऊष्मा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, खिलाड़ी का हृदय क्या है, ठीक है। तो खिलाड़ी का हृदय क्या है आपको बताना है। मैं थोड़ा ऊपर स्क्रॉल डाउन अप कर लेता हूँ। तो अब बताइएगा खिलाड़ी का हृदय क्या है। तो क्या है खिलाड़ी का हृदय? फाइव का राइट आंसर हो जाएगा आपके डी, ठीक है। ये हाई, ये है एक हाइपरट्रॉफिक स्थिति है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सत्रहवें एशियन खेल में डिस्कस थ्रो में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले कौन थे? तो कौन थे आपको बताना है। सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा आपका, इजी क्वेश्चन है, बी, ठीक है। सीमा पुनिया जी ने आपका सत्रहवें एशियन खेल में डिस्कस थ्रो में गोल्ड मेडल जीता था। क्वेश्चन नंबर सेवन, हैमर की कुल लंबाई होती है, तो हैमर की कुल लंबाई आपको बतानी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपका हैमर थ्रो से आता है तो यही क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है बार बार। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, ग्यारह सौ पचहत्तर एम एम से बारह सौ पंद्रह एम एम तक होती है। क्वेश्चन नंबर एट, ऊंची कूद खेल में आखिरी एक जंपर है तो ऊंचाई की बढ़ ऊंचाई कितनी बढ़ाई जाएगी? ठीक है, लास्ट जंपर बचा है, ठीक है, आपका उसकी ऊंचाई कितनी बढ़ाई जाएगी आपको बताना है। तो आठ का राइट आंसर हो जाएगा डी, उसकी इच्छा के अनुसार बढ़ाई जाएगी। क्वेश्चन नंबर नाइन, अंतर्राष्ट्रीय ट्रैक में लेन की चौड़ाई होती है, तो आपको पता है कि लेन की कितनी चौड़ाई होती है, आप सभी को पता है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, 1.22 से 1.25 मीटर तक होती है। क्वेश्चन टेन, वायु वेग को मापा जाता है, तो किससे मापा जाता है वायु वेग को, आपको बताना है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। टेन का राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, विंड गेज से मापा जाता है। Question number eleven, standard track में 200 मीटर, स्टैंडर्ड ट्रैक में 200 मीटर का स्ट्रैगर का फॉर्मूला क्या है? ठीक है, तो 200 मीटर का फॉर्मूला आपको बताना है। तो देखो 200 मीटर का और 400 मीटर का आपका फॉर्मूला पता होना चाहिए स्ट्रैगर का। तो 11 का राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, W into N minus one minus zero point ten into pi, ठीक है। अगर हम फुल स्टैगर की बात करेंगे तो फुल फुल स्टैगर हो जाएगा आपका पहला, ठीक है, इसमें टू पाई आर हो जाएगा, ठीक है, टू पाई आर हो जाएगा। तो जो फुल स्टैगर हो जाएगा वो आपको हो जाएगा आपका W into N minus one minus zero point ten bracket one two pi R, ठीक है, सॉरी टू पाई हो जाएगा, आर नहीं होगा वहाँ पर, टू पाई हो जाएगा। और आपका हाफ का हो जाएगा W into N minus one minus zero point ten pi, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएंगे दोनों, दोनों आपको याद रखने चाहिए, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सा कारक शारीरिक स्वस्थता पर प्रभाव नहीं डालता है? तो कौन सा प्रभाव नहीं डालता है आपको बताना है, लिखाई और पढ़ाई नहीं डालता है। क्वेश्चन थर्टीन, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने में योग्य है, ठीक है, ये क्वेश्चन केवल इसी उत्तोलक का बनेगा कि प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने में योग्य है, और आपको याद रखना है क्या बढ़ाता है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, आपका बल और गति दोनों बढ़ाता है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, समाजशास्त्र के दृष्टिकोण से निम्नलिखित में से प्रथम समूह कौन सा होता है? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आप सभी को पता है। फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, परिवार होता है। क्वेश्चन फिफ्टीन, गोला फेंकने के सेक्टर का कोण होता है? आप सभी को पता है डिस्कस थ्रो और आपका शॉर्ट पुट, ठीक है, दोनों का सेम जो कोण होता है वो सेम ही होता है और आपको याद होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, 34.92 डिग्री होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, माका इसको बोलते हैं, ठीक है, एम ए के ए, किसको दी जाती है? तो किसको दी जाती है? आपका विश्वविद्यालय को दी जाती है। किसको दी जाती है? विश्वविद्यालय को दी जाती है। और ओवरऑल जितने भी इवेंट होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो इवेंट जीतता है उसको ये ट्रॉफी दी जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत में दूसरी बार एशियन खेल कौन से वर्ष कराए गए? तो फर्स्ट कराए गए थे आपके उन्नीस सौ इक्यानवे में और सेकंड कराए गए थे उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ बयासी। इसी तरीके के क्वेश्चन आएंगे आपके पेपर में, डेफिनेटली मैं गारंटी देता हूँ इसी तरीके के क्वेश्चन आपके आएंगे, ना ज़्यादा टफ आएंगे ना ज़्यादा ईजी आएंगे। ये जिस तरीके के क्वेश्चन है इसी तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन एटीन, आधुनिक मनोविज्ञान अध्ययन का संबंध है। तो आधुनिक मनोविज्ञान किसका संबंध करता, किसका अध्ययन करता है? आप सभी को पता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, व्यवहार का अध्ययन करता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जिम्नास्टिक कला उत्तम प्रकार से सीखी जा सकती है। तो किसे सीखी जा सकती है? आप सभी को पता है, क्वेश्चन के ऑप्शन देख के आपको क्लियर हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, सहायक सामग्री तथा उपकरणों के प्रयोग से। इसके बिना आप जिम्नास्टिक सीख ही नहीं सकते हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी, लंबी कूद में किस प्रकार की ताकत का प्रयोग किया जाता है? जितनी भी कूद होती हैं आपकी उसमें विस्फोटक शक्ति यूज होती है, आपको याद रखना है। जहां अभी आपका कूद से रिलेटेड शक्ति पूछेगी तो आपको आंखें बंद करके विस्फोटक शक्ति लगा देना है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, विस्फोटक शक्ति। Question twenty one, ball and socket joint, जोड़ के चारों ओर मूवमेंट होती है। तो कौन कौन सी होती है? आप फ्लेक्शन एडक्शन एक्सटेंशन होती है, रोटेशन सर्कमडक्शन होती है, हाइपर एक्सटेंशन भी होती है। तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्कीस का राइट हो जाएगा डी। ट्वेंटी टू, द्वितीयक वायु के लक्षण हैं। तो कौन से हैं आपका? सिर दर्द, सिर में दर्द होना, त्वचा पीली होना, छाती और मांसपेशियों में दर्द होना। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। बाईस का राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, कौन से प्रकार का खेल काम और आनंद नहीं है? तो इजी क्वेश्चन है, ये आपके तर्क बुद्धि वाले सवाल होते हैं, आपको गैस कर लेना ही होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, धूप सेकना।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, रक्तचाप उपचार के लिए सबसे कौन सा आसन कारगर है? तो सबसे ज़्यादा कौन सा, सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सा आसन कारगर है? तो यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा सी, शवासन आपका रक्तचाप में काफ़ी सुधार करने करता है। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, वह अदृश्य है परंतु हमेशा उपस्थित रहता है। तो आपको बताना है वह अदृश्य होता है और हमेशा आपका उपस्थित रहता है। तो ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। बल अदृश्य रहता है, बल आपको दिखाई नहीं देता कहाँ पर है, लेकिन बल होता है, शरीर में होता है, ठीक है। जब जरूरत पड़ती है तभी वो अपना कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, शारीरिक शिक्षा को, शिक्षा का स्वर्ण युग किसको कहा जाता था? तो शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग किसको कहा जाता था? तो हिस्ट्री का क्वेश्चन आप सभी को पता ना होना चाहिए, किसको कहा जाता? उत्तर एथेंस काल को कहा जाता था। अगर क्वेश्चन ये आ जाता है कि शारीरिक शिक्षा का पतन का युग कहा जाता है, तो तब भी किसको कहा जाता है? वो भी आपका उत्तर एथेंस काल को ही कहा जाता है। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, ओलंपिक खेलों में प्रथम बार शपथ कब प्रारंभ की गई? तो कब शपथ प्रारंभ की गई आप सभी को पता होना चाहिए। ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, उन्नीस सौ एंटवर्प ओलंपिक में की गई थी, उन्नीस सौ बीस में, सॉरी उन्नीस सौ बीस में। तो यहाँ पर ट्वेंटी एट का राइट, ट्वेंटी एट क्वेश्चन, खिलाड़ी को दिए जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार तो कौन सा है? आपका राजीव गांधी खेल पुरस्कार है। अगर आपको ऑप्शन में राजीव गांधी नहीं मिलता है तो आपको जाना है फिर अर्जुन पुरस्कार के साथ, ठीक है। क्वेश्चन की, क्वेश्चन के नेचर के ऊपर अपने उत्तर देने हैं, ऐसा नहीं है कि आप राजीव गांधी है नहीं यार आप वहाँ माथा पकड़ के बैठ जाए, इसमें तो कोई नहीं, अगर उसमें उपरोक्त में से कोई नहीं तो आप कोई नहीं ही लगा दो, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ये होता कि द्रोणाचार्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार और आपका कुछ हो रहा था तो तब भी आपको अर्जुन पुरस्कार ही लगाना था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सैनिक जीवन प्रचलित था तो किसमें प्रचलित था? आप सभी को पता है। ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ए, स्पार्टा में प्रचलित था। क्वेश्चन थर्टी, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन कहलाता है। तो क्या कहलाता है? आप सभी को पता है, अनुभव और प्रशिक्षण, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका राइट आंसर बी, ठीक है। अब अनुभव और प्रशिक्षण से आप एक ही चीज़ सीख, एक ही चीज़ करते हो, वो क्या करते हो? सीखते हो, ठीक है। अनुभव से इंसान सीखता है और प्रशिक्षण से भी इंसान सीखता है। क्वेश्चन थर्टी वन, शारीरिक शिक्षा में जनसंपर्क का जन जनसंपर्क आवश्यक है, तो क्यों आवश्यक है आपका? थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है, शारीरिक योग्यता के लिए भी, स्वास्थ्य के लिए भी, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य के लिए भी। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा डी, थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा डी।
आइसोटोनिक व्यायाम का संबंध है, तो आइसोटोनिक व्यायाम किसके लिए यूज होता है? आप सभी को पता है आइसोटोनिक व्यायाम स्पेशली आपके जिम में होते हैं, ठीक है। किस में होते हैं? आपके जिम में होते हैं। और जिम में क्या बढ़ती है? थर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, शक्ति बढ़ती है। क्वेश्चन थर्टी थ्री, जीवन की सबसे छोटी इकाई है, तो जीवन की सबसे छोटी इकाई कौन सी? आप सभी को पता है, कोशिका हमारे जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है। क्वेश्चन थर्टी फोर, ट्रैकिया का संबंध है, तो ट्रैकिया का संबंध किससे है? आप सभी को पता है। ट्रैकिया की लंबाई कितनी होती है आपको comment सेक्शन में बताना है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, ठीक है, क्वेश्चन ऑफ द डे है ये। आप लोगों को comment सेक्शन में बताना है कि ट्रैकिया की लंबाई कितनी होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है, श्वसन तंत्र से होता है ट्रैकिया। जो आपकी श्वसनी बोलते हैं ना, वो श्वसनी इसको ट्रैकिया को ही बोलते हैं। क्वेश्चन थर्टी फाइव, ध्यानात्मक आसन है, तो कौन से हैं ध्यानात्मक आसन आपके? ठीक है, वो उनके आसनों की बात हो रही है जिसमें बैठ के आप ध्यान लगा सको, ठीक है, जिस आसन में आप ध्यान लगा सको अच्छे से। तो किस में लगाते हैं ध्यान योगी लोग? आपका पद्मासन और वज्रासन में लगाते हैं। थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ए। थर्टी सिक्स, आरामदायक आसन है, तो आरामदायक आसन है आप सभी को पता है, शवासन आपका आरामदायक आसन है, ठीक है। जहाँ जिस स्कूल में मैं जॉब करता हूँ उस स्कूल के बच्चे शवासन के टाइम पे सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते थे कि सर हम हो जाते हैं कि सर हम भी इसको करेंगे, हम भी इसको करेंगे। कुछ बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि सर ये वाला आसन हम नहीं करेंगे, इसमें थोड़ा पेन होता है, तो शवासन में सारे एग्री हो जाते हैं कि सर इसको तो हम बहुत अच्छे से करेंगे। तो उसमें क्या होता है, उसमें रिलैक्स मिलता है, ठीक है। थर्टी सेवन का right answer, sorry thirty seven question, शारीरिक शिक्षा की ज़रूरत है, तो शारीरिक शिक्षा की क्या ज़रूरत है आप सभी को पता होना चाहिए। शारीरिक विकास के लिए भी, मानसिक विकास के लिए भी, संगीत संवेगात्मक विकास के लिए भी, ठीक है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, उपयुक्त सभी के लिए। क्वेश्चन थर्टी एट, ठीक है, थोड़ा मैं छोटा कर लेता हूँ इसको, जो आपका सब चीज़ आपको दिखाई दे, ठीक है। तो क्वेश्चन है यहाँ पर आपका थर्टी एट, सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे गए कोड, दिए गए कोड को उत्तर चुनिए, ठीक है, सही उत्तर चुनिए। तो आपका एल एन आई पी हुआ था आपका उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है, और पटियाला हुआ था आपका, पटियाला हुआ था आपका एन आई एस पटियाला, ठीक है, ये हो जाएगा आपका उन्नीस सौ इकसठ में। तो अड़तीस का थर्ड का हो जाएगा आपका, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन, और आपका एन एफ एस का हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है। आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी एट का सी, ठीक है। क्वेश्चन थर्टी नाइन, ये भी सूची वाला है, ठीक है। एक व्यूअर्स ने बोला था कि आप सभी क्वेश्चन कराइए, ठीक है, आप ये भी कराइए, जोड़े मिला वाला भी कराइए, तो इसलिए आप लोगों को करा रहा हूँ। क्वेश्चन थर्टी नाइन, सूची वन को सूची टू के साथ सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए, ठीक है। तो पैनक्रियाज होता है आपका मधुमेह से संबंधित, गुर्दा होता है आपका पत्थर से संबंधित, ठीक है। यहाँ पर रोग दिए हैं और उनके अंग दिए हैं, ठीक है। शराब होगा आपका लीवर से और आपका तम्बाकू होगा फेफड़ों से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन का सी, ठीक है। पहले का हो जाएगा डी, दूसरे का हो जाएगा सी, ठीक है, और तीसरे का हो जाएगा आपका बी, तीसरे का आपका हो जाएगा बी, तम्बाकू आपका लीवर पर, ठीक है। तो पहले का हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सी आंसर राइट, जो मैंने आपको बताया। पैनक्रियाज आपका मधुमेह से, गुर्दा आपका, ठीक है, पत्थर से, आपका तम्बाकू हो जाएगा, हाँ, शराब हो जाएगा आपका लीवर से और तम्बाकू हो जाएगा आपका फेफड़ों से, ठीक है। क्वेश्चन फोर्टी, शारीरिक क्रिया में जो मांसपेशियां शिथिल रहती हैं वह है, तो कौन सी है? आपका फोर्टी का राइट आंसर हो जाएगा वी, ठीक है, विरोधक होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, व्यक्तिगत विभिन्नता का कारण है, तो व्यक्तिगत विभिन्नता का कारण कौन सा है आपको बताना है। फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा आपका वंश और वातावरण के प्रभाव के अनुसार, ठीक है। क्वेश्चन फोर्टी टू, डेकाथलॉन के प्रथम दिवस में होने वाले इवेंट का सही क्रम चुनिए, तो आपको सही क्रम बताना है। फोर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। पहले आपके हो जाएगा सौ मीटर, ठीक है, फिर हो जाएगा आपका लंबी कूद, फिर हो जाएगा आपका गोला फेंक, फिर हो जाएगा आपका ऊंची कूद, फिर हो जाएगा आपका चार सौ मीटर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका सौ लगाओ, ठीक है, सौ लगाओ चार सौ, ठीक है। तो ये आपकी इसकी ट्रैक हो जाएगी पहले दिन की, सौ लैसे लंबी, लैसे लंबी कूद, गैसे गोला फेंक, उसे ऊंची कूद, चार सौ से आपका चार सौ मीटर।
क्वेश्चन 43, दो खिलाड़ियों के बीच स्थिरता, विचरणशीलता व सजातीयता की गणना के लिए कौन सी सांख्यिकी का उपयोग किया जाता है? देखो इस तरीके के क्वेश्चन आपके नहीं आएंगे। टीजीटी का एग्जाम है ना कि पीजीटी का। ये स्पेशली पीजीटी के में होते हैं आपके स्टैटिक्स और शोध वाले क्वेश्चन, लेकिन आपको पढ़ के जाना है, क्या पता आपको देखने को मिल जाए, तो इसलिए 43 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, विचरण गुणांक, ठीक है, सी भी इसको कहते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपको रट लेने हैं, ठीक है, हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाएं। क्वेश्चन नीचे दिए गए व्यक्त कीजिए तथा एक कथन एक तो एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को आर से कहा गया है। तो यहाँ पर है ए का है शारीरिक शिक्षा एक ऐच्छिक विषय है और आपका तर्क है शारीरिक शिक्षा के विषय में अन्य संबंधों के सिद्धांत लिए जाते हैं। तो 44 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, ए और आर दोनों सही है और ए आर की व्याख्या भी सही है। 45, शारीरिक शिक्षा वह अनुभव का योग है जो व्यक्ति को व्यक्ति को क्रियाओं से आता है। तो किसको बताना है? 45 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, डेलबर्ट ओवर ट्यूफर के अनुसार, ठीक है। शारीरिक शिक्षा वह अनुभवों का योग है जो व्यक्ति को क्रियाओं से आता है। 45 का आपका राइट आंसर हो जाएगा डेलबर्ट ओवर ट्यूफर के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन 46, मानव शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी होती है? तो आपको व्यूअर्स कंफ्यूज नहीं होना, लंबाई अलग चीज़ होती है, ठीक है, लंबाई और बड़ी एक अलग चीज़ होती है, ठीक है। बड़ी होती है आपकी साइज में, ठीक है, अगर बड़ी को हम एक्सप्लेन करें तो बड़ी चीज़ हो जाएगी साइज में, ठीक है, और आपकी लंबी चीज़ हो जाएगी केवल लेंथ में, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पर दिया है लंबी मांसपेशी, तो लंबी मांसपेशी हो जाएगी आपकी सार्टोरियस। और आपका पूछा होता कि आपकी बड़ी मांसपेशी हो जाएगी तो वो हो जाएगी आपका ग्लूटियस मैक्सिमस, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होना, क्वेश्चन को दो बार पढ़ना है एग्जाम में, आपको बहुत टाइम मिलेगा, दो घंटे का टाइम मिलेगा, तो इसलिए कंफ्यूज मत होना, अच्छे से अपना एग्जाम करके आना। 47, एड्स एक दूसरे में जाती है, तो कैसे जाती है आपका? तो इसका राइट आंसर आप सभी को पता है, कॉमन सी चीज़ है ये, काफ़ी जागरूकता वाली चीज़ है, तो आपका हो जाएगी ये सेक्स, सेक्स के सेक्स के द्वारा ये एक व्यक्ति में दूसरे व्यक्ति में स्थानांतरित होती है। क्वेश्चन 48, समूह में की गई मुक्त हस्त कसरतों को कहा जाता है। तो समूह में की गई मुक्त हस्त कसरतों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है आपका? कैलिस्थेनिक कहा जाता है। ये क्वेश्चन देखो यूनिक क्वेश्चन है, ठीक है, इसके आने के चांसेस काफ़ी हैं। तो इस तरीके के जो यूनिक क्वेश्चन है ना प्रैक्टिस सेट में, जो बहुत कम आपको प्रैक्टिस सेट में देखने को मिलते हैं, ठीक है, जो पुराने पेपर्स हुए हैं उनमें बहुत कम देखने को मिलते हैं, तो उन क्वेश्चन के आने के चांस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि एग्जामिनर क्या करता है कि 20 से 25 क्वेश्चन नए भी बनाता है, ठीक है, तो नए क्वेश्चन जो बनते हैं, नए क्वेश्चन आपके ऐसे ही देखने को मिलते हैं। और व्यूअर्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोगों के लिए मैं इतनी मेहनत करता हूँ तो आप लोग सब्सक्राइब भी करा करें, क्योंकि अभी भी लगभग 70% लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर वो 70% लोग एक साथ सब्सक्राइब बटन दबा दें तो आपके अपने इस चैनल पर लगभग 10,000 सब्सक्राइबर एक ही दिन में कंप्लीट हो सकते हैं। और आप लोगों को मैं बता दूं, अगर इस पेपर से पहले पहले 5000 सब्सक्राइबर अपने पूरे हो गए तो जो हमारी एलटी की वैकेंसी आ रही है तो उसका मैं पूरा सिलेबस आपका स्टेप बाय स्टेप कराऊंगा। पहले मैं गेम कराऊंगा, फिर हिस्ट्री ऑफ Physical Education कराऊंगा, फिर फिजियोलॉजी, साइकोलॉजी कराऊंगा, ठीक है, आपका ऑर्गेनाइजेशन और सुपरविजन भी कराऊंगा, एनाटॉमी कराऊंगा, पूरी किनेसियोलॉजी कराऊंगा, स्पोर्ट्स मेडिसिन कराऊंगा, हेल्थ एजुकेशन भी कराऊंगा, स्पोर्ट्स थ्योरी एंड रूल जो गेम्स हो जाएंगे वो भी कराऊंगा, स्पोर्ट ट्रेनिंग भी कराऊंगा, आपकी टेस्ट एंड मैनेजमेंट भी कराऊंगा। जितने भी सारा एक सिलेबस होता है आपका एलटी का वो आपको कम्प्लीटली कराऊंगा, ऑन बोर्ड कराऊंगा, ठीक है। इस तरीके की जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इस तरीके की नहीं कराऊंगा, जो आपकी ऑन बोर्ड वीडियो होती है वो कराऊंगा, आपको हर हर एक टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना है, बस आपको अभी सब्सक्राइब कर देना है। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि एलटी का बैच कब से स्टार्ट होगा, तो आप अभी के अभी सब्सक्राइब कर देना। क्वेश्चन नंबर 49, विचलनशीलता के मापों का सबसे अधिकतम विश्वसनीय माप है। तो कौन सा है आपको पता होना चाहिए, सबसे विश्वसनीय माप कौन सा होता है, तो आपका यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा मानक विचलन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50, क्रेस क्रेब्स चक्र स्थान लेता है। तो यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन भी अच्छा है, क्रेब्स चक्र स्थान लेता है, 50 का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, माइटोकॉन्ड्रिया में। क्वेश्चन, नेफ्रॉन सूक्ष्म संरचना है, तो किसकी है आपका? सी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, गुर्दे की संरचना होती है नेफ्रॉन, ठीक है। आपको नेफ्रॉन में आपको पता होना चाहिए कि किसकी संरचना होती है। नेफ्रॉन और न्यूरॉन में आपको कंफ्यूज नहीं होना। नेफ्रॉन होती है आपके गुर्दों की और न्यूरॉन होती है आपकी तंत्रिका तंत्र की। 52 अधिशेष ऊर्जा का सिद्धांत किसने दिया है? तो अधिशेष ऊर्जा का सिद्धांत आपका किसने दिया है? तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो आपका हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया है, ठीक है। इसमें एक बंदा और था, उसका नाम था, क्या नाम था? सिलर, ठीक है। ये पूरा अगर आता, सॉरी, अगर पूरा अगर आता है तो सिलर और हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था। इसको कहते हैं सरप्लस एनर्जी, ठीक है। क्वेश्चन 53, ठीक है, 53 मानव तत्वों का संगठन एक बुनियादी सिद्धांत है, ठीक है। तो ये किस, क्या है इसका मतलब? मानव तत्वों का संगठन एक बुनियादी सिद्धांत है, ठीक है। तो किसका है आपको बताना है। 53 का आपका राइट आंसर हो जाएगा संगठन एवं प्रशासन का हो जाएगा। क्वेश्चन जोड़ी मिलाओ, ठीक है। तो आपको जोड़े मिलाने हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखो आपका ऑफ साइड कहाँ पर होती है? आपके फुटबॉल में होती है। कहाँ पर होती है? फुटबॉल में होती है। पिवट कहाँ पर होती है आपकी? बास्केटबॉल में होती है। लिबरो कहाँ पर होता है आपका? वॉलीबॉल में होता है। इतना क्लियर करने के बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पर ये चीज़ें हो रही है, ठीक है। तो लेट हो जाएगा आपका टेबल टेनिस में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 44 का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। पहले का हो जाएगा दूसरा, ठीक है, बी का हो जाएगा चौथा, ठीक है, सी का हो जाएगा थर्ड, सॉरी बी का हो जाएगा थर्ड, सी का हो जाएगा चौथा और डी का हो जाएगा आपका पहला, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 55, ठीक है। तो 55 पे आई थिंक मार्क लगे हुए हैं, तो आपका देखो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। कार्बोहाइड्रेट हो जाएगी आपकी ऊर्जा, ठीक है। वसा हो जाएगी आपका अतिरिक्त ईंधन के रूप में कार्य करती है। लाल रक्त कणिकाएं हो जाएगी आपके विशिष्ट कोशिका और कोशिकाएं हो जाएगी जीवन के निर्माण का खंड, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन थोड़ा छोटा कर लेते हैं। कथन ए तथा कारण आर के आधार पर नीचे दिए गए कूट के अनुसार सही जवाब का चयन कीजिए। तो 56 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। 56 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। तो सी में क्या है आपका, ये बता रहा है ए सही है परंतु आर गलत है, ठीक है। तो ए को पढ़ लेते हैं। आंतरिक श्वसन का मतलब होता है ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड वायु का कैलिपर नलीय कोशिका आवरण के आर पार प्रदान, ये ठीक है, सही है। ये ऑक्सीजन मित्र तथा हृदय के बाएं नीचे वाले धमनी में जाता है और पूरे शरीर में संचालन करके महाशिरा द्वारा हृदय के दाएं ऊपरी अलिंद में प्रवेश करता है, तो ये आपका गलत है, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी सेवन, थोड़ा थोड़ा जूम इन कर लेते हैं। फिफ्टी सेवन, शरीर में ऑक्सीजन परिवहन के रास्तों को पहले के बाद सही क्रम में लगाइए। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपके देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में, यूनिक क्वेश्चन होते हैं और आपके काफ़ी हद तक आते भी हैं एक दो क्वेश्चन आपके इस तरीके से, ठीक है। तो आपका पहले हो जाएगा ट्रैकिया हो जाएगा, फिर हो जाएगा आपका एल्वोलाई, ठीक है, ट्रैकिया को श्वसनी भी बोलते हैं। फिर आपका हो जाएगा एल्वोलाई जहाँ पर आपका गैसों का आदान प्रदान होता है, फिर हो जाएगा आपका ब्लड, ठीक है, फिर हो जाएगा वो हार्ट, फिर हो जाएगा वो आर्टरी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन पहले आपके ट्रैकिया से जाएगी, फिर एल्वोलाई में जाएगी, फिर वो आपका ब्लड में जाएगी, फिर उसके बाद आपका हार्ट में, ब्लड में जाएगी, मतलब एल्वोलाई से आपका शुद्ध होके फेफड़ों में शुद्ध होके फिर ब्लड में जाएगी, ब्लड के बाद वो जाएगा ब्लड आपका हार्ट में, हार्ट से फिर पूरी आर्टरी के आर्टरी के द्वारा पूरे शरीर में चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के वर्तमान अध्यक्ष हैं, तो आप सभी को पता होना चाहिए, राइट आंसर हो जाएगा बी थॉमस बक जी हैं। क्वेश्चन 59, पुरुष जेवलिन का वजन कितना होता है? इजी क्वेश्चन है, 800 ग्राम होता है। पिकनिक विल्ट का मतलब होता है, तो पिकनिक विल्ट का मतलब क्या होता है आपको बताना है, आपका हो जाएगा छोटा और मोटा, ठीक है। क्वेश्चन 61, वायु की मात्रा जो शांति के दौरान फेफड़ों के अंदर प्रवेश करता है और बाहर आता है उस सामान्य सांस लेने की प्रक्रिया को कहते हैं, तो क्या कहते हैं आपको पता है, टाइडल वॉल्यूम उसको कहते हैं। Question number Scott motor ability test इसमें शामिल नहीं होता, ठीक है, इनमें शामिल नहीं होता, तो किसमें नहीं होता आपका 500 मीटर दौड़ स्कॉट मोटर एबिलिटी टेस्ट में शामिल नहीं होती है। क्वेश्चन 63, श्वसन प्रणाली को बेहतरीन ढंग से दिया गया, उन्हें सही क्रम में लगाइए, ठीक है। तो अभी मैंने एक क्वेश्चन आपको पीछे बताया था, तो ये आपका वही क्वेश्चन है, तो आपका 63 आपका हो जाएगा, पहले हो जाएगा देखो गला हो जाएगा, है ना, फिर हो जाएगा आपका श्वसनी मतलब ट्रैकिया हो जाएगा, फिर हो जाएगा आपका ब्रोंची, ठीक है, जो ट्रैकिया के नीचे का हिस्सा होता है जहाँ पर दो पार्ट में बटा होता है फेफड़ा, फिर उसके बाद हो जाएगा एल्वोलाई जहाँ पर गैसों का आदान प्रदान होता है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा आपका सी।
पहले आपका गला होता है, ठीक है, फिर होती है आपकी ट्रैकिया मतलब श्वसनी, फिर ब्रोंची होती है जहाँ दो हिस्सों में बटी होती है, फिर आपका अल्वोलाई हो जाएगी जहाँ पे आपका गैसों का आदान प्रदान होता है। क्वेश्चन सिक्सटी फोर, शारीरिक सॉरी शक्ति का सही सूत्र कौन सा है? तो आपका शक्ति का सही सूत्र आपको बताना है, तो आपका हो जाएगा बल इंटू गति, ठीक है। क्या हो जाएगा? बल इंटू गति आपका हो जाएगा। जितना बल लगाएंगे और जिससे आप गति करेंगे तो आपका शक्ति निकल आएगी, ठीक है। तो आपको ये छोटे छोटी चीज़ें पता होनी चाहिए, का, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं इनसे। क्वेश्चन सिक्सटी, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है। क्वेश्चन आपका सिक्सटी फाइव, किस पद्धति के द्वारा कसौटी की विश्वसनीयता को स्थापित किया जा सकता है? तो सिक्सटी फाइव का आपका राइट आंसर हो जाएगा विभाजन पद्धति, आधा पद्धति के द्वारा। क्वेश्चन 2016 सॉरी किस पद्धति के द्वारा कसौटी की विश्वसनीयता को स्थापित किया जाता है? हाँ ये सही है आपका। फिर है सिक्सटी सिक्स, दो हज़ार सोलह के पैरालंपिक खेलों में भारतीयों ने कितने पदक जीते हैं? तो छियासठ का आपका राइट आंसर हो जाएगा चार पदक जीते थे। Question sixty seven, flex arm hang test को मापने के लिए किया जाता है, तो किसके लिए किया जाता है? सिक्सटी सेवन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मांसपेशी एंड्योरेंस के लिए किया जाता है। क्वेश्चन सिक्सटी एट, मोटापे के निम्नलिखित कारण हैं, तो कौन से हैं मोटापे के निम्नलिखित कारण? आपका कम व्यय की अपेक्षा अधिक ऊर्जा लेना, ठीक है। आप किसी चीज़ में से पैसे, मतलब एक आपका जो उसको बोलते हैं गुल्लक बोलते हैं, ठीक है, गुल्लक है, आप उसमें पैसे ज़्यादा डाल रहे हो, ठीक है, ज़्यादा डाल रहे हो और उसमें से थोड़ा बहुत निकालते हो तो वो गुल्लक जल्दी भर जाएगी, ठीक है। तो वही चीज़ आपका कि कम व्यय हो रही है आपकी ऊर्जा और उससे आप अधिक ले रहे हो, ठीक है, तो आपका मोटापा बढ़ जाएगा। क्वेश्चन सिक्सटी नाइन, तो सिक्सटी नाइन है आपका विस्फोटक शक्ति को बढ़ाने वाला एक प्रकार है, तो कौन सा है आपका? जहाँ पर आपका विस्फोटक शक्ति की बात हो तो वहाँ पर आपका प्लायोमेट्रिक या सार्जेंट जंप आपको मार देना है। क्वेश्चन सेवेंटी, जब डीजल, कोयला, तेल की लकड़ी जैसे ईंधनों को जलाया जाता है तो उसमें से घातक रंगीन गंधहीन गैस पैदा होती है जिसे कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? आप सभी को पता होना चाहिए, कार्बन मोनोऑक्साइड उससे उत्पन्न होती है। क्वेश्चन सेवेंटी वन, दिल के दौरे के संभावित कारणों में, संभावित कारणों के रूप में निम्नलिखित चार पहलुओं पर विचार किया जाता है। इन चारों में से उस कारण को बताएं जो कैंसर के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। तो कैंसर के लिए क्या होता है आपका? तंबाकू का सेवन। सेवेंटी वन का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन सेवेंटी टू, जब नियमित व्यायाम से मांसपेशियों में वृद्धि होती है तो उसको क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं आपका? सेवेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा हाइपरट्रॉफी। क्वेश्चन, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में कितनी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो कितनी होती है आपकी? चार कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। क्वेश्चन इसको फिर एक जोड़े मिला वाला आ गया। तो यहाँ पर 74 निम्नलिखित में निष्पादन को सुधारने वाली एर्गोजेनिक को सम्मिलित कीजिए। तो 74 का पहले मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। क्वेश्चन 75, शारीरिक शिक्षा के व्याख्यात्मक और बौद्धिक विकास के उद्देश्य में विशिष्टि विशिष्टि की किस योग्यता को रेखांकित किया गया है? तो किस योग्यता को रेखांकित किया गया है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक ढंग से सोचने और समस्या हल करने की योग्यता। क्वेश्चन 76, शारीरिक शिक्षा का एक प्रमुख लक्ष्य शारीरिक सक्षमता, शारीरिक सक्षमता का चरण दर चरण उपा, उपागम है। तो किसमें है? तो 76 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। आपका पहला हो जाएगा सेकंड, फिर हो जाएगा आपका थर्ड, फिर हो जाएगा आपका वन, फिर हो जाएगा आपका फोर्थ, ठीक है। आप इसको देख लीजिएगा। क्वेश्चन, साधारण बोलचाल से सामान्यतः स्वास्थ्य को किस रूप में समझा जा सकता है? तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो 77 का राइट आंसर हो जाएगा आपका रोग और विकृति से मुक्ति। क्वेश्चन 78, श्लेष पुट्टी में सूजन अथवा छोटी झिल्ली जिसमें तरल पदार्थ हो को जान जाता है, हो को जाना जाता है। तो किसको जाना जाता है, क्या है इसका राइट आंसर? 78 का राइट आंसर हो जाएगा आपका बर्साइटिस हो जाता है। कौन सी दो प्रकृति आपदाएं वर्षा से जुड़ी है? तो बाढ़ और सूखा आपकी वर्षा से जुड़ी होती है। क्वेश्चन 80, शारीरिक शरीर के स्पर्श के अथवा आपसी व्यक्तिगत संबंधों के कारण एक जीव से दूसरे जीव में होने वाली बीमारियों को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? देखो आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। 80 का आपका राइट आंसर हो जाएगा छूत की बीमारी। क्वेश्चन 81, चालीस मीटर चार सौ मीटर ट्रैक में यदि रनर अर्धव्यास दौड़ अर्धव्यास छत्तीस पॉइंट एट्टी वन मीटर है तो स्ट्रेट की दूरी कितनी होगी? तो कितनी होगी? 81 का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, चौरासी पॉइंट इकतीस मीटर होगी। क्वेश्चन 82, निम्नलिखित में से किसको समाहित करते हुए शारीरिक शिक्षा एक प्रतिभागी पाठ्यक्रम के रूप में अपने आप को पढ़ाई वाला वातावरण बनाने में दृढ़ता दिखाती है? तो किसके द्वारा? आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, गति, खेल, स्वास्थ्य एवं दक्षता। 82 का राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। क्वेश्चन, दूसरों की उपस्थिति के कारण सकारात्मक प्रभाव को कहा जाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखो, ठीक है, बहुत कम आया लेकिन एक दो प्रैक्टिस सेट में आया है। तो क्या राइट आंसर हो जाएगा 83 का आपका डी, ठीक है, सामाजिक सम्मान देना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा इसको।
क्वेश्चन, एक किशोर व्यक्ति के भोजन में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का अनुपात होना चाहिए। तो काफ़ी आपको पता है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, फोर अनुपात एक अनुपात एक, ठीक है। 84, निम्नलिखित में से कौन सा खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत में सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा नहीं है आपका? इकोनॉमी ऑफ मूवमेंट आपका खेल प्रशिक्षण या आपका स्पोर्ट ट्रेनिंग का जो सिद्धांत होता है उससे संबंधित नहीं है। 86, शरीर के वजन के प्रत्येक ग्राम के लिए, शरीर के वजन के प्रत्येक किलोग्राम के प्रति घंटे की अपेक्षित मूल ऊर्जा लगभग कितनी कैलोरी होती है? तो कितनी होती है आप सभी को पता है, 1.3 लगभग होती है। मैराथन दौड़ में किसी धावक द्वारा तय की मानक दूरी तो कितनी होती है आपका? ये ऑप्शन सही हो जाएगा, आप सभी को पता है 88। निम्नलिखित में से कौन सी ऊपरी बाह की हड्डी है? तो कौन सी है आपका? प्रगडंडिका, ठीक है, ये आपका ह्यूमरस का हिंदी नाम है। 82 का, 88 का राइट आंसर हो जाएगा डी। इनमें कंफ्यूज मत होइएगा, इंग्लिश और हिंदी में दोनों में आपको पेपर मिलेगा, आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। 89, निम्नलिखित में से कौन सा दीर्घकालीन चोट का प्रकार है? तो खेलते हुए आपका दर्द होना, मतलब पुरानी चोट है, अगर आपके खेलते हुए दर्द हो रहा है तो आपका काफ़ी पुरानी चोट है जो सही नहीं हुई है। 90, पेशीय मरोड़ का कारण क्या होता है? तो क्या होता है? 90 का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, लवण में कमी, पेशी की कोई चोट या अंति अति संवादनता, ठीक है। क्वेश्चन 91, हॉकी के खेल में पेनल्टी स्ट्रोक लेने के लिए निम्नलिखित में से किस एक तरीके को छोड़कर बाकी तीनों का उपयोग किया जा सकता है? तो वहाँ पर क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, तो बंदा हिट नहीं कर सकता है पेनल्टी लेते समय। क्वेश्चन 92, निशानेबाजी के क्षेत्र में वर्ष 2017 में किसे अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया गया? तो किसे प्रदान किया गया था आपका? P S Padukone, sorry P N Prakash को, पी एन प्रकाश को आपका प्रदान किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन 93, नीचे दिए गए विकल्पों को सही कोड को सांस द्वारा खींची गई वायु के शरीर में प्रवेश करने के अनुक्रम को लगाइए। तो 93 का आपका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। 93 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। पहले नाक में जाएगा, फिर फेफड़ों में जाएगा, फिर आपका हृदय में जाएगा, फिर आपका कोशिका में जाएगा। क्वेश्चन 94, श्वेत रुद्र रुद्राणु डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य होता है, तो क्या होता है आपका? बैक्टीरिया से लड़ना होता है। क्वेश्चन 95, निम्नलिखित में से किस तरह के कार्य के प्रति घंटे सबसे ज़्यादा कैलोरी की खपत होती है? तो किसके होती है? 95 का आपका राइट आंसर हो जाएगा दौड़ना, ठीक है। 96, ओलंपिक में महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ में बाधा की ऊंचाई कितनी होती है? तो 100 मीटर दौड़ में कितनी होती है? 0.84 मीटर होती है। और 400 मीटर में कितनी होती है? 0.76 मीटर होती है। और वह ठीक है।
क्वेश्चन 97, किसी व्यक्ति की उचित निर्णय लेने की आलोचनात्मक दृष्टि के विचार की क्षमता समझा डैश समझदारी कहलाती है। तो कौन सी कहलाती है? बौद्धिक समझदारी कहलाती है। क्वेश्चन 98, निम्नलिखित में से कौन सा सकारात्मक खेलकूद माहौल के लिए अनिवार्य तत्व है? तो 98 का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, प्राकृतिक जलवायु दशाएं, समाज की संस्कृति और प्रवृत्ता परंपरा, आधिकारिक और दर्शकों का रवैया और व्यवहार भी अच्छा है, और माता पिता के खिल-, खिलाड़ियों का रवैया और व्यवहार, ठीक है, उपयोग सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 99, निम्नलिखित में से मच्छरों में कौन से प्रकार से डेंगू फैलता है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना, अच्छा क्वेश्चन है, अगर आपका आया तो आ सकता है, ठीक है। डेंगू फैलता है आपका एडी मच्छर के काटने से, और आपका मलेरिया फैलता है एनफोलीज, एनफोलीज मादा मच्छर के काटने से, तो कंफ्यूज मत होना। क्वेश्चन नंबर 100, सर्किट ट्रेनिंग विधि किसके द्वारा तैयार की गई है? तो किसके द्वारा तैयार की गई? एंडरसन और मॉर्गन के द्वारा तैयार की गई है। क्वेश्चन 101, अर्जुन पुरस्कार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है? आपका 101 का राइट आंसर हो जाएगा बी, ख और ग, ठीक है। हर एक खिलाड़ी को प्लग दिया जाता है, ये सही नहीं है, और आपका खिलाड़ी को 5 लाख रुपए नकद दिए जाते हैं, ये भी गलत है। क्वेश्चन 102, मानव शरीर की ग्लाइडिंग जॉइंट में पाया जाता है, तो क्या पाया जाता है? ग्लाइडिंग जॉइंट किस में पाया जाता है ये पूछा है, तो आपका कलाई में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 102 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। 103, बायोमेट्रिक सर्जरी जीवन शैली की किस, जीवन शैली से जुड़ी किस आम बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है? तो किसके लिए किया जाता है आपका? 103 का राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, मोटापे के लिए किया जाता है। क्वेश्चन 104, शक्ति प्रशिक्षण की वह प्रकार जिसमें जोड़ के कोण अथवा मांसपेशी की लंबाई संकुचन के दौरान नहीं बदलते हैं, तो क्या हो जाएगा आपका? सभी को पता है, 104 का आपका राइट आंसर हो जाएगा आइसोमेट्रिक, ठीक है, उसमें मांसपेशी के आकार नहीं बदलते हैं। क्वेश्चन 105, भगवान जीएस का संबंध किस खेल से है? तो किस खेल से है आपका जीएस का संबंध? 105 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ओलंपिक खेल से है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 106, व्यस्क वयस्कता आयु प्रभावित होती है, तो किससे प्रभावित होती है? 106 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, सॉरी आरंभ होती है, सॉरी प्रारंभ होती है, ठीक है। तो जो आपकी अडल अडल्ट अडल्ट जो आपके अडल्ट व्यक्ति होते हैं वो किस आयु के बाद बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका 20 वर्ष के बाद उनकी अडल्ट में काउंटिंग होनी शुरू हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 107, मनोविज्ञान अध्ययन करता है तो किसका करता है? मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। क्वेश्चन 108, प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में अक्ष होता है तो प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में किसमें होता है? केंद्र में होता है। क्वेश्चन एक सौ नौ, एक सौ नौ, गति विज्ञान के पितामह कौन है? तो गति विज्ञान के पितामह कौन है? आप सभी को पता है, अरस्तु जी हैं। क्वेश्चन 110, पूर्व अनुमान का सिद्धांत किसने दिया है? तो किसने दिया है? 110 का आपका राइट आंसर हो जाएगा कार्ल क्रूस ने आपका दिया है। क्वेश्चन 101, रक्त में प्लाज्मा की मात्रा कितनी होती है आपकी? 50 से 60% होती है। 111 का राइट आंसर हो जाएगा बी। निम्नलिखित में से कौन सा प्रेशर मसाज मालिक का प्रकार है? तो कौन सा है? प्रेशर मसाज की बात हो रही है यहाँ पर। 112 का राइट आंसर हो जाएगा परकुशन, ठीक है। 113, गति का अध्ययन कहलाता है तो क्या कहलाता है? आप सभी को पता है, गति का अध्ययन आपका कहलाता है गति विज्ञान कहलाता है। क्वेश्चन 114, सबसे लंबा प्रशिक्षण चक्र है तो कौन सा है आपका? मैक्रो होता है, फिर उसके बाद आपका मेसो होता है, फिर आपका माइक्रो होता है, माइक्रो होता है। क्वेश्चन 115, किस वर्ष फीका फीफा की स्थापना हुई है? तो फीफा की स्थापना कब हुई है? 1904 में हुई है। 115 का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन 116, डीसीएम फुटबॉल प्रतियोगिता का आरंभ कब हुआ? तो कब हुआ? 116 का आपका राइट आंसर हो जाएगा 1945 में हुआ। क्वेश्चन, फुटबॉल के इतिहास में किस खिलाड़ी को काला पैंथर या काला मोती कहा जाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देख लो, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। 117 का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, पेले को काला पत्थर या काला पैंथर या काला मोती कहा जाता था। क्वेश्चन 118, बॉल को बाउंस करने से पहले किक को मारने को क्या कहते हैं? बॉल को बाउंस होने से पहले किक मारने को क्या कहते हैं? आपका 118 का राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, बॉली। क्वेश्चन नंबर 119, यह विश्व कप का वह अवार्ड है जो खिलाड़ी को अधिकतम गोल करने पे दिया जाता है। तो क्या दिया जाता क्या दिया जाता है अधिकतम गोल करने पे? 119 का आपका राइट आंसर हो जाएगा गोल्डन बूट अवार्ड दिए जाते हैं। क्वेश्चन 120, अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल फेडरेशन का गठन कब हुआ? तो कब हुआ आप सभी को पता है, राइट आंसर हो जाएगा आपका 1947 में, ठीक है। 120 का राइट आंसर हो जाएगा 1947। बाल का भार कितना होता है? तो यहाँ पर वॉलीबॉल का भार पूछा गया, 260 से 280 ग्राम होता है। सब्स्टिट्यूशन को एक सेट में कितने खिलाड़ी बदल सकते हैं? तो वॉलीबॉल में पूछे हैं, 122 का आपका राइट आंसर हो जाएगा 6।
भारतीय वॉलीबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष कौन है? तो कौन है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखो आने वाला क्वेश्चन हो सकता है। 123 का राइट आंसर हो जाएगा आपका राजकुमार जी हैं। क्वेश्चन 124, निम्नलिखित में से कौन सा हैंडबॉल खेल से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है आपका? लिबरो हैंडबॉल से नहीं होता है। क्वेश्चन, हैंडबॉल में प्रत्येक हाफ में कितने समय के टाइम आउट की अवधि की अनुमति होती है? तो 125 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, एक मिनट, ठीक है, एक मिनट की टाइम आउट की अनुमति होती है। तो I hope viewers ये प्रैक्टिस सेट काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा आप लोगों के लिए। अगर आपको वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना, और प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार, इतनी मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए तो सब्सक्राइब कर, करना तो बनता है, तो प्लीज़ अभी के भी सब्सक्राइब करके जाइएगा वीडियो को। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।